भगवान शिव स्वयम ही मार्ग्र सीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिती को अगहन महीने की अश्टमी तिती को भगवान शिव स्वयम ही काल भैरो के रूप में परकट हुए तो जो भगवान काल भेरों का दर्सन करता है उसके करोड़ों जन्मों के पाप उसी समय जलके खतम हो जाते हैं काल भेरों का दर्सन करने वाले की कभी अकाल मृत्यू नहीं होती है जो काल भेरों का दर्सन करता रहता है आपको एक चीज और बताए किसी भी दिन आप काल भेरों का दर्सन करने जा सकते हैं कोई उसमें प्रतिवंद नहीं है पर फिर भी जो मंगलवार के दिन काल भेरों का दर्सन करता है उसको उनकी बिसे स्कृपा प्राप्त होती है माराजी कौन से दिन? मंगलवार और एक दिन और आप एड़ कर सकते हैं शनिवार काल भेरों की विसेस किर्पा काल भेरों का विसेस अनुग्रह प्राप्त करने के लिए अकाल म्रत्व और अप म्रत्व को टालने के लिए भगवान शिव के भी विसेस अनुग्रह पात्र बनने के लिए हमें काल भेरो का पूजन और काल भेरो का गरसन करना चाहिए